नाशनल कैंसर रेजिस्ट्री प्रोग्राम के डेटा के अकॉर्डिंग जुम्मू कश्मीर में पिछले 6 सालों में 80,000 कैसे रिपोर्ट हुए और पिछले एक साल में सबसे जादा हुए जो के थे 14,112 यह जो drastic increase है cancer की cases में इसके बहुत ही different reasons हो सकते हैं और उसको detail में जानने के लिए हम आज आए State Cancer Institute जहांपे हम बात करेंगे Dr. Meir Mohamed Hussain से जो के Assistant Professor है Department of Medical Oncology और वह हमें बताएंगे इसके क्या reasons है और क्या increase वाकई में है या नहीं Welcome to Rising Kashmir पहले मिठसाब से basic question है जो हम बोलते के cancer increase हो रहा है it's a hype thing क्या सची में क्श्मीर में increase है cancer का Okay thank you for conducting this awareness program आपका जो पहला question है क्या वाकई cancer के cases में बढ़ोतरी हो रही है तो अगर हम देखेंगे कि यह ग्लोबल एक trend है पिछले कई 20 साल उसे continuously देख रहे हैं कि cancer के जो cases है वो बढ़ रहे हैं globally भी इंडिया में भी और हमारे जेटके में भी cases बढ़ रहे हैं अगर आप data देखोगी जो WHO का है जो World Health Organization है तो अगर आप देखेंगे 2008 में करीबन around 12 million cases of cancer register होई थे एक साल में globally तो यह बढ़ा करीबन 15 to 16 million in 2020 और prediction है कि 2030 में यह cases करीबन 21 million हो जाएंगे so there is a constantly यह जो cancer है यह बढ़ रहा है अगर आप इंडिया में भी देखोगे करीबन 10 साल पहले साल में 9 to 10 lakh cancer cases register होते थे और अभी जो है around 15 to 16 lakh 9 cancer cases register होते हैं हर साल और हमारी अगर जेटके के बात करोगे तो यहां भी है अगर आप देखोगे आज से 10 साल पहले साल में skims में ही करीबन 3,000 cases नई register होते थे लेकिन आज हम देखते हैं करीबन skims में ही 5,500 नई cases register होते हैं हर साल तो यह trend दिखा रहा है कि cases जो है cancer की वाक्री में बढ़ रहे है जो भी आपने डेटा बताया है यह काफी alarming और concerning है अब क्या लगते हैं इसके reasons क्या है अगर हम reason देखें के तो reason इसके काफी सारे हैं लेकिन अब जो ज़्यादा तर जिन पर focus है कि world population जो है वो बड़ी है अगर आप देखोगे कि world population is more than 8 billion अगर आप फिर इंडिया का ही देखोगे तो इंडिया पास सरपास चाइना population हमारी है more than 140 billion जेंड के की population बढ़ रही है तो population का बढ़ना एक एहम काज है कि cancer के cases भी ज्यादा बढ़ रहे है कि cancer ज्यादा तर disease है elderly population की तो जितनी ज्यादा population होगी elderly लोग होगी उतनी चांसे है कि ज्यादा cancer के cases देखे जाएंगे दूसरा है कि population बढ़ी एज भी बढ़ी जो अगर आप देखो कि आज से 50 साल पहले जो life expectancy थी 30-40 years थी आज हम देखते है life expectancy is almost 70-80 years even in our country इंडिया जेंड के का भी है जो average है 74 years है life expectancy जितनी ज्यादा आप elderly लोग देखोगे उतनी चांसे है कि cancer के ज्यादा cases होगे यह है दूसरा है कि जो अब medical sciences में भी काफी improvement होई है काफी सारे cases अब detect होते हैं और जो health care facility हैं अब हर जगह है diagnostics हर जगह है doctors available है तो यह patients जो है यह pick up करते हैं early उससे भी हमें लगता है कि cases बड़े हैं उसके बाद है लोग भी conscious है अब जब awareness है through different media houses तो उसमें भी लोग aware होते हैं उनको अगर कभी symptom रहते हैं काफी दे तक तो वो चाहते हैं कि हम million doctors है और उससे भी chances है कि हम ज़्यादा cancer की cases pick up करते हैं तो फिर बाकी reason is है जो cancer के बढ़नी के है besides this जो को हम risk factors बोलते हैं तो इसमें कोई नए risk factors involved हुए है मतलब यह सब तो जो भी आपने अभी हमें enlist के this is common but क्या कोई नया और जिसके बार में लोगों को पता नहीं है ऐसा कोई risk factor है अगर आप देखेंगे कि cancer के जो risk factor है हम दो हिस्सों में बाटते हैं एक risk factor होता है जिनको हम modify नहीं कर सकते हैं दूसरे होते हैं जिनको modify कर सकते हैं अगर हम modifiable unmodifiable risk factor इसको for example age है जैसे यह age बड़ी तो cancer की chances है बढ़नी के दूसरा कोई cancer किसी खास sex में होता है जैसे breast cancer familialism में होगा prostate cancer familialism में होता है तो यह उसके बाद है कुछ cancers जो हैं वो families में run करते हैं जिनको हम genetic hereditary cancers यह familial cancers भी कहते हैं बड़ यह ज्यादा 5 तो 10% होते हैं ज्यादा तर cancer जो sporadic होते हैं उनके जो risk factor है modifiable जो हम जानते हैं जैसे smoking एक important factor है उसके साथ ज्यादा alcohol पीना उसके बाद जो lifestyle में change आई है because of the industrial revolution आया उससे जो lifestyle है वो काफी change हुआ है लोग ज्यादा तर स्टेंटर लाइफ स्टाइल है आफसें में काम करते हैं physical activity बढ़ी जो physical activity काम हुई यह भी these are risk factors जो हम modify कर सकते हैं उसके बाद कुछ infections भी हैं जो cancer करते हैं उसके बाद कुछ है कि जो unhealthy diets लेते हैं उन में भी वो भी cancer का रिसक बढ़ा सकते हैं तो अगर हम अपने कश्मीर की बात करेंगे अगर हम देखेंगे आज से 20-30 साल पहले ज आज कल वो है नहीं क्योंकि कांगडी जो है वो आलमोस्ट रिपलेस हुई है नए जो electrical gadgets हैं तो कांगडी का cancer काम हुआ है इसी तरह अगर हम पहले देखते हैं जो हम ज्यादा तर सुखाते थे सबजियां विंटर के लिए इमना इस वाना होखाक होगार्ड या वाइड तिम ब्रस्ट कैंसर अन्डोमेटरियल कैंसर बाचदाओंकूप कैंसर यह आख नो रिसक नहीं नहीं प्राइन नहीं क्यांट थे कंजिए प्रिक्योर यह जाद करिया बन शी मुट्री आजी इंडस्टी शुर्सास करोर इन्वल तरन आरांड तो यह आख अहम अहम फेक्टर यह नहीं करेंक वह उतल इंडस्ट आज कर्यांग आज अजिए बेखकर शुर्साइब नहीं करते हैं फॉर्स्टिछ जादर प्रैन नहीं इति प्रेंड थे प्रेटरिश डिए नहीं और शुर्स्टिटराँ छह गरेश तर इज सूच अगरे सुछाओ के फूट अजिए सुछ करनि चैन्स का इसका प्रूफ के ऊंभुष की यह स्क्राइड कि कि इन ख्रूफ की जाया रिशिया है एक फाल्ट मारे अगर आज경 स्पोजर गैशी है करने के डिजीज करते मन इन ख्रूफ का समय थाँ की है और्डूक वर्या अंदेश, आजमुर्टे ब्रेस देदेश्स अच्छाइंपी है क्या है विए क्यान्स पार हैं ब्रेस्ट कैंषर क्यों कि अज था द्रूक है आई नाती है इब ह।ॉटमूषलाइब्टि करद में प्रेस्टिंजियॉ ताम स्थिश रिस्क बादन, बे अदल्टरिशन वन में तगाड़ा है, इम चिके है, नई फेक्टरी में पर फोकॉस में ज्याद करूं, आप में अक्लाइट है कि यह मैं प्रियें डियेटरी हैबितर साइस, इस्पेशली काश्मियरस में तिम गई चीज़, रेडमीट शाख साइस, यह मी रूम काशन जाद केमघ जीजाद काशली काशन, जे बीचीज़, बज्दा बज्दाउ साइस, दोलदाउड में चैनल शाख यहाल है, बागय है, इस उमीकिंग अहने थταश। ओट वज्यारि साहर। बेश Online का इंडिया ना वरे स्थ बागय है। ना में आपएकनिगेLove six gift system, याचू जिया पनतितंतान, इस प्रकाना वेलम्हेन सहे सहां थे स्थ कंवाभय है। मुझ canyon मुझ मुझ मखले बिआमेरश थी είbury Н ändern मेंगां, फिम आर्ण душ अगर पाते हैं में राख केन्स मुझ मगज थे हैं, क्वार फॉपनी क्राइव समोर्जों Probably Isul Yes, máma there a अजिए अज़ा नंचाई अज़ारणी किया हो चाहल दो आफिट, इसे अपर वाइड करें जिए ऑर आफ मुष्णा आफिए टार से अशीर्ट कैने खिर आफिब करें इसे यह कुछाइब अज़ारी कि श्यूरु कारें तो इसे अजिए अज़ारी करें, भाओ करें जो आफ जिस आपने। एमसे लिए परेमेट करेदेश अबाश्यरत झारह भीचार्याथ जाना उनकी काम के उन ? शोगर काम करें, या चारबीदर चीज काम किए, चार्बोह्यृटरेटे, शोट्थ, तख सेथैं, लिगन irर को एटल जोटे भी जाए, शोटी होते हुए, जीक्ज़ जातब है शोप्रेष्पवेट लगेत हैं, फ्त वैश्टर छर्छे ए चाहए, तबछेपिट ब्शूमावाद बाक्षोज लेओ एक ये हो health. इन हो अगर शुमावा भर में जाएंगे, we areveis itself . अचल्फेस पानवाद काईlage is effective जड़ा, जो विंदार Comics गोड़न गात्त पाइस कालब है हो बनतों हुष्च्छ – इन हो पडनासमेश वाहरा है ? या रिसेंटली को गवर्मेंट आफ इंडियान लाँच हीमन पैपलोमा वाइरस खलाफ वैक्सिन ताम सीथ हैं काम केशित सर्वाइकल कैंसर या बेटी केंसर इंफेक्शनल से सुविए थी इंशी के अहम फैक्टर इमोसित इस कैंसर है को काम करें त। जमू कश्मीर पूरे इंडिया में नंबर 6 पर रांग होता है in terms of tobacco use टोबाको के साथ साथ बागी कुछ factors जैसे के sedentary lifestyle, food adulteration, alcohol use यह सब reasons है cancer increase के लिए responsible मैं मलिया सोफी, camera person सुहिल सोफी के साथ for rising कश्मीर